दिल्ली में आयुजित मेवाद दीवस समारों में जसरत पहलवान और नासिर पहलवान को दिया गया मेवाद रतन दिल्ली में आयुजित मेवाद दीवस के आवसर पर मेवाद की दो महान हस्तियों को कमेटी दवारास समानित किया गया जसरत पहलवान गाउं सिकारपुर ने सन 1994 से 2004 तक मेवात का नाम दिल्ली और हरियाना उत्रप्रदेश में रोसन किया बड़े पहलवान को पराजित करके भारत केशरी का खिताब जीता सन 1997 में कालकाजी मंदिर दिली में राजू पहलवान दिली केशरी को पराजित करके दिली केशरी का खिताब जीता सन 2002 में राजिस्तान केशरी रमेश पहलवान को पराजित करके राजिस्तान केशरी का खिताब जीता सन 1995 में कामा राजिस्तान में मान सिंग पहलवान को पराजित किया सन 1994 में रूपडा का हतीन में परताप पहलवान को हराया सन 1991 में सोहना में काला बलराज को पराजित किया हर्याना दिली उतरप्रदेश राजिस्तान में मेवात का नाम रोसन किया जसरत पहलवान और नासिर पहलवान की उपलब्दी को देखते वे मेवात विका सभा ने इसलामिक सेंटर में आयुजित कारे करम में सम्मानित किया और सभा की अध्यक्ष अक्तर और दीन मुहमद मामली का और हाजी अलताफ ने पहलवान की एक एक उपलब्दी और कारेकरम में पहुंचे मुख्य अथिती इम्रान खान बिल्डर ने लोगों को संबोधित करते हैं कि मेवातियों को एक जुट होने की जरूरत है और मेवात के युवाव को पढ़ाई लिखाई नसे से दूर रहने की हिदायत दी और इम्रान खान ने कहा कि जसरत पहलवान और नासिर ने मेवात का नाम हिंदुस्तान में रोचन किया है ऐसे लोगों को आगे भी सम्मानित किया जाएगा और मेवात विकास सभादवारा बनने वाले भवन निर्मान में पूरा सेयोग करने का भरोशा दिया है कि तक है तक है जाएगा कि प्रेएगा सेयोगा जाएगा और ने खाना है कि पट रहाँ हूं वदनाईटेख बोधो नाउ मेरो गाउंबी आली मेरो